Bismillahirrahmanirrahim, Assalamualaikum Welcome to 9th lecture of Criminal Law आज हम section 107 से लेकर 109 तक discuss करेंगे Section 107, Abatement of a Thing यहनि किसी भी चीज को या किसी भी काम को करने पर किसी दूसरे शक्स को साना वो abatement कहलाता है लेकिन लॉव ने इसको किस तरह से define किया देखते हैं A person abats the doing of a thing who instigates any person to do that thing engages with other person or persons in any conspiracy for the doing of that thing intentionally aids by act, mission, misrepresentation, concealment in doing of that thing यहनि कि लॉग की नजर में एक शक्स किसी दूसरे को कोई काम करने के लिए abat करता है यह उस वक्त साबित होगा यह उस वक्त बात कहलाएगी कि इस ने दूसरे को abat किया जब वो दूसरे शक्स को वो काम करने के लिए instigate करेगा, उकसाएगा या encourage करेगा या किसी दूसरे शक्स या एक से ज़्यादा लोगों के साथ मिलके कोई साजिश करेगा किसी काम को करने की या जान बूज कर कोई काम ऐसा करेगा या अपनी कोई duty छोड़ देगा या किसी fact की misrepresentation करेगा या किसी हकीकत को चुपाएगा ताकि उस खेर कनूनी काम को करने में मदद मिल सके याद रहे यहाँ पर thing की जो बात हो रही है तो ये खेर कनूनी काम की बात हो रही है illegal thing की बात हो रही है बही जैसे चोकीदार था उसने का भी आज रात को आप बैंक में आकर डखेती कर ले न तो मैं इतने बज़े से इतने बज़े न चाय पीने के बहाने यहाँ से चला जाऊंगा ठीक है या मिसrepresentation करना यानि के कोई हकायक है उनको गलत तरीके से पेश करना या हकायक को छुपाना जिसकी वज़ा से या जिसके नतीजे में उस काम को करने में असानी हो तो ऐसी चीज़ को हम अबैटमेंट करेंगे section 108 अबैटर को define करता है एक शक्स अबैटर कहलाएगा अगर वो किसी जुरम के बारे में किसी को उकसाता है या किसी जुरम को करने के बारे में किसी को उकसाता है या किसी ऐसी बात पर उकसाता है कि जिसके नतीजे में जुरम हो जाएगा ऐसा शक्स जो है वो अबैटर करलाएगा याद रहे अबैटमेंट के लिए ये जरूरी नहीं है कि जिस शक्स को उकसाया जाए वो वो काम करे भी सही अलब ये कि एक बन्ने ने दूसरे को चोरी करने की तरगीब दी उसने का जी आप चोरी कर लो इस बैंक में को खास यहां पर सेक्रिटी सिस्टम नहीं है असानी से हो जाएगी तो अब चाहे उसने वहां पर चोरी की या ना की लेकिन जिसने उकसाया वो अबैटर कहलाएगा और उसने जुरम किया सेक्शन 108A ये बताता है कि अगर पाकिस्तान के अंदर अबैटमेंट की गई है लेकिन जुरम उससे बाहर किया गया तो फिर क्या होगा यानि एक बंदा यहां से दुबाई जा रहा था जाने से पहले उसे किसी ने कहा कि यार दुबाई के अंदर जो है ना आप जिस जगह जा रहे हो वहां पर चोरी करना असान है CCTV कियामरे कोई नी लगे वे आप कर लेना तो उसने कहा यहां पर उसको उकसाया पाकिस्तान में अब वो जो जुरम करेगा वो तो दुबाई में जा करेगा यह आउटसाइड आफ पाकिस्तान करेगा तो ला यह कहता है कि ऐसी सूरत में जो जुरम होगा उसकी सजा इस शक्स को इसी तरह से दी जाएगी कि जैसे वो जोरम पाकिस्तान में ही हुआ हो Section 109 Abatement की Punishment को बताता है कि जब लाग के अंदर वाज़ तोर पर Abatement की Punishment बयान ना की गई हो यानि when there is no express provision available for the act resulted due to Abatement Abatter will be punished with the same punishment as provided for that offense जैनि कि जब लाग के अंदर किसी को उकसाने की सजा वाज़ तोर पर न बताई गई हो तो फिर उस शक्स को उकसाने वाले को वो ही सजा दी जाएगी जो उस जुरम को करने वाले को दी जाएगी ये क्या बात हुई इसको एक example से समझते हैं एक शक्स ने दूसरे को उकसाया चोरी करने पर, अब फर्द कर लें कि लाग अंदर चोरी पर उकसाने की कोई सजा नहीं बताई गई, फिर क्या होगा, फिर ये होगा जनाब कि जो चोरी की सजा है ना उकसाने वाले की वोई सेम सजा दी जाएगी, अमीद करते हैं इस शौर्ट वीडियो में ये चंद एहम कॉंसेप्ट हम आप तक पहुंचाने में काम्याब रहे होंगे, अगर फिर भी कोई बास समझ ना आई हो या मजीद कुछ पूछना चाह रहे हो तो हमें इमेल करें, हमारे फेस्बुक पेज को लाइक करें, वीडियो अच्छी लग गई हो, तो इसको भी लाइक कर दी अगर हैं, चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें, दोस्तों के साथ वीडियो को शेर कर लें, उनसे भी चैनल को सब्सक्राइब कर वाएं, ताकि उनका भी फायदा हो, हमार से जुड़े रहने का शुक्रिया, अल्ला आफ़स झाल को सब्सक्राइब कर दोस्तों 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 कर